आखिरकार Realme ने इंडियन मार्केट में अपनी so called budget entry level smart TV को लॉन्च कर दिया है, जो कि स्पेसिफिकेशन वाइज एक बजट और एंट्री लेवल स्मार्ट टीवी तो लगती है, लेकिन प्राइस को देखकर ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं Realme Neo 32 inch smart TV की, जो कि आज यानी 24 सितंबर को इंडियन मार्केट में लॉन्च किया गया है 15,000 के प्राइस पॉइंट में। जी हाँ दोस्तों, जब ये टीवी फर्स्ट टाइम फ्लिपकार्ट पर लिस्ट हुई थी उस समय मैंने आपको बता दिया था कि इस टीवी में आपको एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं मिलेगा, ये बजट टीवी होने वाली है, एंट्री टीवी होने वाली है एंट्री लेवल में। तो यहाँ पर आपको लिनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम दिया जाएगा। और उस समय मैंने इनफैक्ट और भी बहुत सारे यूट्यूबर्स ने ये अंदाज़ा लगाया था कि इस टीवी की प्राइसिंग 12 से 13 हज़ार रुपये तक होने वाली है, और अगर ये टीवी उस प्राइस पॉइंट पे लॉन्च होती तो डेफिनेटली मैं आप सभी को रेकमेंड करता कि ये टीवी अच्छा ऑप्शन है, आप ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पर इस टीवी की प्राइसिंग पंद्रह हज़ार रुपये रखी गई है। अब मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है, जब आपको ऑलरेडी पंद्रह सोलह हज़ार रुपये में सर्टिफाइड एंड्रॉइड टीवीज मिल रहे हैं, जहां पर आपको कंप्लीट सारे स्मार्ट फीचर्स देखने मिल रहे हैं, तो Realme ने ये टीवी इतनी प्राइस पॉइंट में यानी इतने ज़्यादा प्राइस में क्यों लॉन्च किया है और कौन इसे बाय करेगा? मैं तो पहले ही आपको मना कर रहा हूं कि ये बाय करना बेवकूफ़ी होगा, बिकॉज जब आपको इसी सेम प्राइस पॉइंट में स्मार्ट टीवी मिल रही है, सर्टिफाइड Android tv मिल रही है, तो आप क्यों ही ये आधी अधूरी स्मार्ट टीवी बाय करेंगे जिसमें आपको हार्डली सिर्फ और सिर्फ यूट्यूब का ही सपोर्ट देखने मिलता है। इसके अलावा आपको हंगामा प्ले और कुछ और छोटे मोटे ऐप्स का सपोर्ट मिल जाता है, बट जो मेजॉरिटी ऑफ OTT platforms है जो कि पॉपुलर है वो यहाँ पर आपको नहीं देखने मिलेंगे। तो इसलिए मैं इसे आधी अधूरी स्मार्ट टीवी कह रहा हूं। लेकिन अगर ये टीवी जो Realme की Neo TV है, ये आपको बारह तेरह हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट में मिल जाए और आप टीवी लेने वाले हो सिर्फ और सिर्फ online sorry offline content enjoy करने के लिए, सपोज आपको टीवी लेनी है और आप टीवी में सेटअप बॉक्स या फिर डीटीएच के थ्रू ही कंटेंट एंजॉय करने वाले हो और कभी कभार आपका मन किया तो आप वाईफाई या फिर फोन के हॉटस्पॉट के थ्रू यूट्यूब वगैरह एंजॉय करना चाहते हो, देन उस केस में आप Realme Neo कंसिडर कर सकते हो। लेकिन जब आपको वो बारह से तेरह हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट में मिले तो। लेकिन अगर आपकी रिक्वायरमेंट नहीं है और ये टीवी आपको इतने कम प्राइस में नहीं मिल रही है तो डेफिनेटली आपको ये टीवी नहीं बाय करनी है। बात करते हैं अब यहाँ पर कि Realme और जो Redmi की नई टीवी लॉन्च हुई है, इन दोनों में से कौन सा अच्छा है। मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर आपको बताने की ज़रूरत है, आप खुद ही समझदार हैं तो आपको पता चल चुका होगा। ऑब्वियस सी बात है, Redmi एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन निकल कर आता है, बिकॉज Redmi और Realme के प्राइस डिफरेंस की बात करी जाए तो सिर्फ एक हज़ार रुपये का डिफरेंस है, और एक हज़ार रुपये के डिफरेंस में Redmi की टीवी में आपको Android tv 11 के साथ पैच वॉल का भी सपोर्ट दिया गया है, साथ ही साथ वो सर्टिफाइड Android tv है। इस वजह से जितने भी पॉपुलर ऐप्स, जितने भी सारे ऐप्स टीवीज़ के लिए अवेलेबल हैं, वो सभी ऐप्स Redmi के टीवीज़ में चलेंगे, और साथ ही साथ आपको आपको गूगल असिस्टेंट का भी सपोर्ट मिलेगा, सारे स्मार्ट फीचर्स मिल जाएंगे। तो डेफिनेटली वन थाउजेंड रुपीज़ आपको एक्स्ट्रा ऐड करके Redmi बाय करना चाहिए अगर आपका बजट पंद्रह से सोलह हज़ार रुपये तक का है और आप एक स्मार्ट टीवी लेना चाहते हैं। तो अब I hope यहाँ पर आपका ये डाउट क्लियर हो चुका होगा कि Realme लेना है या फिर Redmi लेना है। इसी के साथ इसी बजट में यानी फोर्टीन टू फिफ्टीन थाउजेंड के बजट में आपको कुछ और अल्टरनेट ऑप्शंस मिल जाते हैं जिनको आप कंसिडर कर सकते हैं, जिनमें से एक है ब्लपंक्ट की 32 इंच स्मार्ट टीवी, जिसमें आपको 40 वॉट के स्पीकर्स मिलते हैं एंड 32 इंच की स्क्रीन साइज में टीवी आती है, सर्टिफाइड Android tv है, आईपीएस पैनल दिया गया है। तो अगर आप वाइड एंगल चाहते हो टीवी में, मतलब लाइक अगर आपका हॉल बड़ा है और आप अलग अलग एंगल से टीवी एंजॉय करना चाहते हो तो उस केस में आईपीएस पैनल आपको काफ़ी अच्छा व्यू एंगल देता है। तो उस केस में आप ब्लपंक्ट भी कंसिडर कर सकते हो, जो कि आपको चौदह साढ़े चौदह हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट में मिल जाता है। इसके अलावा कोडैक और थॉमसन की टीवीज़ भी अवेलेबल हैं, वो भी सर्टिफाइड Android tv है, वो भी आपको चौदह और साढ़े चौदह हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट में देखने मिल जाते हैं। लेकिन एक कमी यहाँ पर इन तीनों ही टीवीज़ में है, वो है नेटफ्लिक्स का सपोर्ट ना होना। जी हाँ, ये सभी टीवीज़ सर्टिफाइड Android टीवीज़ हैं, लेकिन हार्डवेयर लिमिटेशन की वजह से इन टीवीज़ में आपको नेटफ्लिक्स का सपोर्ट नहीं देखने मिलता है। तो अगर आपको लगता है कि आप नेटफ्लिक्स फ्यूचर में नहीं यूज़ करने वाले हो तो देन आप इनको कंसिडर कर सकते हो। अगर आपके लिए नेटफ्लिक्स इंपॉर्टेंट है देन आप यहाँ पर Redmi को भी कंसिडर कर सकते हैं। तो ये यहाँ पर कुछ बेस्ट ऑप्शंस हैं अगर आपका बजट पंद्रह चौदह हज़ार रुपये के आसपास है। लेकिन अगर आपको बजट का इशू नहीं है, आप बीस हज़ार रुपये तक स्पेंड कर सकते हैं 32 इंच टीवी के लिए, देन डेफिनेटली जो पहला टीवी यानी जो फर्स्ट प्रायोरिटी आपकी होनी चाहिए वो है सैमसंग की स्मार्ट टीवी। जी हाँ, सैमसंग की ये टीवी काफ़ी अच्छा ऑप्शन निकल कर आती है, काफ़ी अच्छी पिक्चर क्वालिटी, काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी और इस टीवी में आपको सभी स्मार्ट फीचर्स मिल जाते हैं। और प्लस यहाँ पर ये आपको सैमसंग जैसे बड़े ब्रांड की तरफ से देखने मिलता है। आफ्टर सेल सर्विस भी यहाँ पर आपको सैमसंग की इस टीवी में काफ़ी अच्छी मिलती है। तो मेरे हिसाब से आपको पहला प्रेफरेंस इसे देना चाहिए। इन केस अगर आप कंपलसरीली एक Android tv लेना चाहते हो देन आप Motorola ZX2 को भी कंसिडर कर सकते हो, जिसकी प्राइसिंग इस समय ट्वेंटी वन थाउजेंड रुपीज़ चल रही है, लेकिन आने वाले सेल के दौरान थोड़ी प्राइसिंग कम हो सकती है। मोटोरोला टीवी के detail unboxing and review video आपको चैनल पर मिल जाएगी। तो फिलहाल ये कुछ टीवीज है जिनको आप बाय कर सकते हो। इसके अलावा Realme की thirty two inch full H D TV है। अगर आप फुल एच डी रेजोल्यूशन चाहते हो, आप ज़्यादा दूर से टीवी नहीं देखते हो, देन फुल एच डी आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन होगा। तो फिलहाल ये कुछ अच्छे ऑप्शंस हैं मार्केट में। इसके अलावा ट्वेंटी नाइन्थ और ट्वेंटी एट सितंबर को नोकिया एंड मोटोरोला के टीवीज लॉन्च होने वाले हैं और जहां तक मुझे लग रहा है कि जो फोर के टीवीज होंगे उनके साथ में आपको 32 इंच के टीवीज भी देखने मिल सकते हैं, लेकिन मैं अभी श्योर नहीं हूँ। तो यहाँ पर फिलहाल ये कुछ सिलेक्टेड ऑप्शंस अवेलेबल हैं। अब यहाँ पर आपको डिसाइड करना है कि आपका बजट कितना है, आपकी रिक्वायरमेंट क्या है और उस हिसाब से टीवी चूज करना है। लेकिन अगर आपको कोई डिफिकल्टी आ रही है, कोई भी कंफ्यूजन है, तो आप मुझसे Instagram पर कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं आप सभी के लिए हमेशा अवेलेबल हूँ। इस चैनल का मोटिव ही है आपकी हेल्प करना और आपको एक बेस्ट प्राइस में एक बेस्ट प्रोडक्ट दिलाना। तो आप मुझे Instagram पर कांटेक्ट कर सकते हो, थोड़ा सा देरी होगा लेकिन मैं डेफिनेटली आप सभी को रिप्लाई ज़रूर करूंगा। इसी के साथ आने वाली सेल्स जो हैं यहाँ पर बहुत सारे डील्स एंड ऑफर्स मिलेंगे और बहुत से यूट्यूबर्स आपको वीडियोस बनाकर बताने वाले ही हैं कि कौन से कौन से प्रोडक्ट पर ऑफर आ रहे हैं, डील्स आ रहे हैं। लेकिन यहाँ पर कंफ्यूजन भी बहुत ज़्यादा क्रिएट होती है, इस वजह से सेल के दौरान स्पेशली मैं Instagram पर काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहने वाला हूँ। तो आप मेक श्योर अगर आपको कोई डाउट है तो आप जो हमारा Instagram आईडी नीचे दिया है उस पर जाके हमें मैसेज कर दीजिए आपकी रिक्वायरमेंट और आपका बजट, ताकि सेल के दौरान हम आपको एक बेस्ट प्रोडक्ट रिकमेंड कर पाएँ और आप जो है हमसे वन टू वन चैट भी कर सकते हो। तो I hope ये वीडियो आप सभी के लिए यूजफुल रहा होगा। इसी के साथ चैनल पर बहुत ही जल्द यानी आने वाले कुछ ही दिनों में बहुत से नए टीवीज़ की अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू वीडियोस भी आने वाले हैं, तो मेक श्योर आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।